इतिहास की पुस्तक पहला भाग अध्याय दो इस्राइल के ये पुत्र हुए रुबेन, शिमोन, लेवी, यहुदा, इस्साकार, जुबलून, दान, युसूफ, बिन्यमिन, नप्ताली, गाद और आशेर यहुदा की वन्शावली, यहुदा के ये पुत्र हुए, एर, ओनान और शेला, उसके ये तिनों पुत्र बत्शु नाम एक कनानी स्त्री से उत्पन्न हुए, और यहुदा का जेठा एर, यहोवा की दुरुष्टी में बुरा था, इसकारन उसने उसको मार डाला, यहुदा क की बहु तामार से पेरेस और जिरह उत्पन्न हुए। यहुदा के सब पुत्र पांच हुए। पेरेस के पुत्र हेस्तरोन और हामुल और जिरह के पुत्र जिम्री, एतान, हेमान, कलकोल और दारा सब मिलकर पांच। फिर कर्मी का पुत्र आकार जो अर्पन की हुए वस्तु देने वाला हुआ और एतान का पुत्र अजरिया है। हेस्त्रोन के जो पुत्र उत्पन्न हुए यरहनमेल, राम और कलूबे और राम से अम्मिनादाब और अम्मिनादाब से नहशोन उत्पन्न हुआ जो यहुदियों का प्रधान बना। और नहशोन से सलमा और सलमा से बोवाज और बोवाज से ओबेद और ओबेद से इशे उत्पन्न हुआ। और इशे से उसका जेठा एलियाब और दुसरा अबिनादाब तीसरा शीमा, चवथा नतनेल और पाँचवा रद्दे, छटा ओसेम और सात्वा दाउद हुआ। इनकी बहिने सरुयाह और अबिगेल थी। और सरुयाह के पुत्र अबिशे, योआब और असाहेल ये तीन थे। और अबिगेल से अमासा उत्पन्न हुआ। और अमासा का पिता इश्मायली एतेर था। हेस्त्रोन के पुत्र कालेब के अजुबा नाम एक स्त्री से और यरियोज से बेटे उत्पन्न हुए। और इसके पुत्र ये हुए। अर्थात, एशेर, शोबाब और अर्दोन जब अजुबा मर गई तब कालेब ने एपरात को ब्याह लिया और जिससे हूर उत्पन्न हुआ। और हूर से उरी और उरी से बसलेल उत्पन्न हुआ। इसके बाद हेस्त्रोन गिलाद के पिता माकिर की बेटी के पास गया। जिसे उसने तब ब्याह लिया जब वह साथ वर्ष का था। और उससे सगूब उत्पन्न हुआ। और सगूब से याईर जन्मा। जिसके गिलाद देश में तेईस नगर थे। और गशूर और अराम न कर साथ थे। ये सब गिलाद के पिता माकिर के पुत्र हुए। और जब हेस्त्रोन कालेब प्राता में मर गया तब उसकी अभियह नाम स्त्री से अशहूर उत्पन्न हुआ। जो तको का पिता हुआ। और हेस्त्रोन के जेठे यरह मेल के ये पुत्र हुए। अर्थात राम जो उसका जेठा था, और बुना, ओरेन, ओसेम और अहियाह, और यरह मेल की एक और पत्नी थी, जिसका नाम अतारा था, वह ओनाम की माता थी, और यरह मेल के जेठे राम के ये पुत्र हुए, अर्थात मास, यामिन और एकेर, और ओनाम के पुत्र शम्मय और यादा हुए, और शम्मय के पुत्र नादाब और अभिशूर हुए, और अभिशूर की पत्नी का नाम अभी हेल था, और उससे अहबान और मुलीद उत्पन हुए, और नादाब के पुत्र सेलेद और अपयम हुए, सेलेद तो निसंतान मर गया, और अपयम का पुत्र ईशी, और ईशी का प पुत्र शेशान और शेशान का पुत्र अहले। फिर शम्मय के भाई यादा के पुत्र एतेर और योनातान हुए। एतेर तो निसंतान मर गया। योनातान के पुत्र पेलेत और जाजा। यरह मेल के पुत्र ये हुए। शेनान के तो बेटा न हुआ, केवल बेटिया हुई, शेनान के पास यरहा नाम एक मिस्री दास था, और शेनान ने उसको अपनी बेटी ब्याह दी, और उससे अत्य उत्पन हुआ, और अत्य से नातान, नातान से जाबाद, और जाबाद से एपलाल, एपलाल से ओबेद, ओब हलाईस, से एलासा, सिस्मै, सिस्मै से शल्लूम, स्ल्लूम से यकम्याह और यकम्याह से इलिशामा उत्पन रुए। फिर यरह मेल के भाई कालेप के ये पुत्र हुए। अर्थात उसका जेठा मेशा जो जीप का पिता हुआ।Or मारेशा का पुत्र हेब्रोन भी उसी के वंश और हेब्रोन के पुत्र कुरह, तपुह, रेकेम और शेमा, और शेमा से योरकाम का पिता रहम और रेकेम से शम्मय उत्पन्न हुआ, और शम्मय का पुत्र माओन हुआ, और माओन बेचसुर का पिता हुआ, फिर एपा जो कालेप की रखे ली थी, उससे हारान, मोसा और गाज उत्पन्न हुए और हारान से गाजेज उत्पन्न हुआ फिर यहदय के पुत्र रेगेम, योताम, गेशान, पेलेद, एपा और शाप और माका जो कालेब की रखिली थी उससे शेबेर और तिरहाना उत्पन्न हुए फिर उसने मदमना का पिता शाप और मकबेना और गिबा का शबा उत्पन्न हुए। और कालेब की बेटी आकसा थी। कालेब के ये पुत्र हुए। एपराता के जेठे हूर का पुत्री, करियत्यारीम का पिता शोबाल, पेटलहेम का पिता सल्मा और बेत गादेर का पिता हारेप। और किरियात्यारीम के पिता शोबाल के वंश में हारोय आधे मनु होत्वासी और किरियात्यारीम के कुल अर्थात इत्री, पूती, शुमाती और मिस्राई और इनसे सोराई और एष्टाउली निकले। फिर सलमा के वंश में बेतलहेम और नतोपाई, अत्रोथ, बेत्योआब और आधे मानहती सोरी और याबेस में रहने वाले लेख्यकों के कुल अर्थात तिरासी, शिमाती और सुकाती हुए। ये रेकाप के घराने के मुलपुरुश हम्मत के वंश वाले केनी है।